क्या बच्चा लोग आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि यार कभी आप कोई Motivational वीडियो देखते हो, फिर आप उस चीज़ को करने के लिए बहुत एक्साइटेड हो जाते हो, वही चीज़ दो चार पाँच दस दिन के लिए अच्छी चलती है, वो चाहे फिर या जिम हो या फिर कोई पढ़ाई के बारे में बात चल रही हो या फिर फिर कोई भी आप डांस क्लास एक्स वाई जेड किसी के भी बारे में आपने कुछ Motivational वीडियो देखा और आप इतने मोटिवेट हो गए कि वो चीज़ आपके लिए नेक्स्ट एक वीक के लिए या 10 12 15 दिनों के लिए काफ़ी अच्छी चल रही है। फिर उसके बाद वही आपका जो टेम्पो जो मोटिवेट होकर ऊपर चला गया था वो टेम्पो धीरे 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 कम होते 15-20 दिन के बाद आपने जो डिसाइड किया था कि मैं ये करने वाला हूँ, ये करने वाली हूँ, वो धीरे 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 कम होता जाता है या बोरिंग हो जाता है, राइट। आपके लाइफ में ऐसा हुआ है? मेरे साथ भी बहुत बार ये चीज़ें हो चुकी है और मैंने उस चीज़ों को कुछ यूज करके, कुछ ट्रिक लगाकर उस चीज़ों को मैंने करेक्ट किया है। बच्चा लोग एक ट्रिक है यहाँ पर 2 minute rule. अच्छा अब ये 2 minute rule क्या है बच्चा लोग? ये 2 minute rule एक किताब, एक बुक है Atomic Habits. मैंने लास्ट मंथ वो बुक पढ़ी, फिर मैंने यूट्यूब पर भी बहुत सारे इस तरह के वीडियो देखे, लेकिन मुझे बिलीव नहीं हो रहा था कि ये एक्चुअली में ये हो पा रहा है या नहीं होता है ऐसा कुछ ऐसा। तो मैंने अपने लाइफ में, डेली लाइफ में जब जब मुझे ये चीज़ की ज़रूरत पड़ी तो मैंने उसको अप्लाई करना धीरे धीरे स्टार्ट किया और मुझे भी इसका इफेक्ट समझ में आया। एक्चुअली बच्चा लोग ये 2 minute rule क्या है, मैं मैंने जो किताब से पढ़ा है, मैं जो समझा हूँ, मेरा खुद का जो एक्सपीरियंस है वो मैं अपने बच्चों के साथ शेयर करना चाहता हूँ कि आप अपने लेवल पर इसको कहां पर यूज कर सकते हैं। देखिए ये 2 minute rule एक एग्जांपल से समझाता हूं कि कोई ब-, कोई बंदे ने डिसाइड किया कि मैं सुबह उठकर कुछ एक्सरसाइज करूंगा, any form of exercise. Starting के एक दो वीक अच्छा चला, फिर धीरे धीरे वो चीज़ बोरिंग लगने लगती है, फिर ऑलवेज वो या जिम वर्कआउट हो या फिर पढ़ाई हो, कुछ भी हो, तो आपको ऐसा लगता है कि यार आज नहीं करना है फिर कल करूंगा, सुबह नहीं करना है फिर शाम को करूंगा, शाम को ऐसा लगता है कि यार अभी नहीं करना है, अभी मूड नहीं है, रात को करूंगा। तो जब भी आपका मूड ना हो, बोरिंग लगे या करने का मन नहीं हो, उस वक्त आपको आपके दिमाग को एक सिग्नल भेजना है। समझ लीजिए एक दिमाग को उल्लू बनाने की एक ये मेथड है। आपको अपने आप से मतलब कि दिमाग को ऐसा कहना है कि भाई ये काम तू 2 मिनट के लिए कर ले, बस 2 मिनट के बाद खत्म करना, या ऐसा सोच के इस वर्क को स्टार्ट कीजिए कि यार सिर्फ 2 मिनट करते फिर बस ज्यादा नहीं करना है। तो जो बंदा एक्सरसाइज से बोरिंग हो गया था या उसे नहीं करना था, वो सोच रहा था कि आज नहीं करना है, आज मूड नहीं है, आज थकान है, पूरे दिन बहुत ज्यादा काम है, अगर सुबह मैंने ज्यादा एक्सरसाइज कर ली मैं थक जाऊंगा तो फिर पूरा दिन मुझे थका थका महसूस होगा, तो क्या करता हूँ आज एक्सरसाइज स्किप करता हूँ। नहीं, उस वक्त क्या करना, मैंने क्या किया, मैंने भी इस तरह से एक्सरसाइज से ही स्टार्ट किया कि यार सुबह एक्सरसाइज करने का मन नहीं हो रहा था, तो मैंने क्या सोचा कि ज़्यादा नहीं करता हूँ लेकिन कुछ बॉडी वार्म अप थोड़ा कर ले, थोड़ा स्ट्रेचिंग वगैरह कर ले तो थोड़ा अच्छा रहेगा, ज़्यादा नहीं करना है, 2 मिनट एक्सरसाइज कर लेता हूँ।
जैसे मैंने दो मिनट सोचा, थोड़ा मैंने जंप करना, थोड़ा ये वगैरह स्ट्रेचिंग स्टार्ट किया, मुझे पता नहीं चला कब ये दो मिनट दस, पंद्रह, बीस मिनट तक चले गए। मतलब कि यार मैंने इसका एक मैजिक देखा कि कुछ चीज़ों में जब आप ऐसा करके चले दो मिनट करके देखते हैं, जब भी मैंने दो मिनट स्टार्ट किया, थोड़ा स्ट्रेचिंग किया, ये किया, तो दो मिनट में धीरे धीरे मेरा मूड बनने लगा। पहले मुझे मूड नहीं था, लेकिन धीरे धीरे मूड बनने लगा, तो स्ट्रेचिंग वगैरह कर लिया, फिर लगा चलो थोड़ा पुशअप कर लेते, थोड़ा ये कर लेते, वो कर लेते, तो वैसे करके पंद्रह बीस मिनट तक एक्सरसाइज हो गई। चाहे तो मैं उसको एक्सटेंड भी कर सकता था। फिर कुछ बुक्स मैंने सोचा कि चलिए जो मैंने बुक पढ़ी Atomic Habits वाला, उस बुक में भी ऐसा ही हुआ। मैंने बुक परचेस की, फिर पढ़ने का मन नहीं हो रहा, तो मैंने क्या सोचा कि यार टेबल के बाजू मैंने रखा और मैंने सोचा कि चलिए अभी ज़्यादा नहीं पढ़ना है, दो मिनट इसको पढ़ता हूँ। जैसे भी कोई भी चीज़ आप दो मिनट करना स्टार्ट करते हैं तो पहले आप अपने दिमाग को क्या सिग्नल भेजते हैं कि भाई देख तुझे इसमें मजा नहीं आ रहा है तो ज्यादा मत कर, दो मिनट कर ले। मतलब ऐसे करके हम छोटे बच्चे की तरह अपने दिमाग को क्या उल्लू बना लिया। ओके, दिमाग उल्लू बन गया, वो पढ़ने के लिए या एक्सरसाइज करने या जो भी आपको करना है उसके लिए वो दो मिनट करने के लिए बैठ गया। जैसे वो बैठेगा ऑब्वियसली वो आपने डिसाइड किया था, तो उसमें इंटरेस्ट आपको धीरे धीरे इंटरेस्ट डेवलप होगा। तो आप पढ़ना स्टार्ट किया, एक्सरसाइज करने स्टार्ट किए, तो तीस चालीस पचास सेकंड गए, एक मिनट गए, डेढ़ मिनट गए, दो, धीरे धीरे आपका इंटरेस्ट बढ़ने लगता है। कुछ बुक पढ़ रहे तो अच्छा इस स्टोरी में आगे क्या होगा, अच्छा इसमें आगे क्या है, तो एक पेज पढ़ लिया, दो पेज, तीन पेज, पता ही नहीं चला मैंने कब उसके six seven eight page complete कर दिए। फिर मुझे याद आया कि मैंने ये दो मिनट तक सोचा था कि दो मिनट तक ही करना है। अरे चलिए ज्यादा इंटरेस्ट बिल्टअप नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, एक हैबिट डेवलप हो रही है। तो बच्चा लोग आप जब भी पढ़ने का आपको मन ना हो, मैंने एक वर्ड लगाया यहाँ पर, जब भी पढ़ने का मन ना हो, वैसा तो ज्यादा मन नहीं होता है, लेकिन जब भी ऐसा हो कि यार अभी नहीं पढ़ना है, बोरिंग लग रहा है, ये सब्जेक्ट नहीं पढ़ना, ये थ्योरी नहीं पढ़ना है, तो आपको क्या करना है, सिंपली बस ऐसा करना है कि दो मिनट तक पढ़ लेते हैं, फिर नहीं मूड होगा तो नहीं पढ़ेंगे। आपको इसका एक पावर समझ में, आपको लगेगा कि यार ये बातें ऐसी होती है। आपको इसका एक पावर समझाता हूं नेगेटिव वे में। मैंने नेगेटिव वे में एक पावर भी इसका देखा है कि जब भी आपको लगता है कि जब आपको मूड होता है कि यार बस आज तो जम के पढ़ाई करनी है, मतलब जम के ये प्रिपरेशन करना है, ये करना है, वो करना है, लेकिन अभी पढ़ने बैठते हैं तो चलिए दो मिनट तक कुछ व्हाट्सअप या इंस्टा या फेसबुक वगैरह कुछ भी दो मिनट देख लेते हैं, यूट्यूब देख लेते हैं, फिर पढ़ूंगा। और आपको याद होगा ये दो मिनट कैसे आधे घंटे एक घंटे में कन्वर्ट हो जाती है, आपको पता नहीं चलता है। तो आप सोच के क्या बैठे थे, दो मिनट। उसी तरह से आप पढ़ने जा रहे हो और वैसे भी टीवी में कोई क्रिकेट मैच चल रहा है, आप क्या करते हो, दो मिनट ये ओवर खत्म हो जाए फिर बाद में मैं जाता हूं। फिर वो दो मिनट में आप भूल जाते हैं कि आपने खुद से प्रॉमिस किया था कि मैं दो मिनट के लिए करूंगा फिर चला जाऊंगा या चली जाऊंगी। लेकिन जैसे उस दो मिनट आपने अपने माइंड को क्या फ्रीडम दे दिया कि भाई दो मिनट के बाद तुझे ये चीज नहीं करनी है, बस अभी दो मिनट के लिए कर ले, और उस दो मिनट में आप उस दो मिनट को एंजॉय कर रहे हो शायद। तो जैसे एंजॉयमेंट इंटरेस्ट बढ़ता है, अच्छा यार ये ओवर में तो ये हो गया, तो नेक्स्ट ओवर में क्या होगा, अच्छा यार ये विकेट गिर गया इसका, अभी तो यार इंडिया के बैंड बजने वाली है। ऐसे करते करते आपको पता है यार ऊपर जाना है, जाना है, पढ़ना है, रूम में जाना है, लेकिन आप दो मिनट से कब बीस मिनट चालीस मिनट तक चले गए आपको पता नहीं चलता है, राइट। तो नेगेटिव वे में ये दो मिनट दो मिनट करके हमारा बहुत वक्त इसने बिगाड़ लिया। अभी इसको पॉजिटिव वे में यूज कीजिए। दो मिनट बस ये थ्योरी पढ़ना है, दो मिनट ये एमसीक्यू सॉल्व करना है, दो मिनट सुबह एक्सरसाइज करना है, दो मिनट मेडिटेशन करना है, बस दो मिनट दो मिनट करके आप उस चीजों को धीरे धीरे एक्सटेंड करते जाएंगे। एंड ये जो आप बिल्कुल नहीं करने वाले थे, जो चीज जीरो ही हो जाने वाली थी, तो कुछ तो होगा। तो यार आप लोगों ने सुना होगा something is better than nothing, right. तो बच्चा लोग अपनी लाइफ में ये 2 minute rule अप्लाई कीजिए एंड डिस्क्रिप्शन में या कमेंट में आप यहां पर लिखिएगा कि यार आपके लाइफ में ये 2 minute rule चल रहा है कि नहीं चल रहा है। इसी तरह से डिफरेंट डिफरेंट जो भी मुझे पता चलेगा आपके लिए जो भी सारी चीजें जरूरी होगी मैं आपके लिए लाता रहूंगा। रेडी? तो बेस्ट ऑफ लक।